हेलो एवरीवन, प्रियंका के न्यूज़ किचन में स्वागत है आपका। आज हम बनाएंगे मीठा मीठा मज़ेदार सा आम का हलवा, या फिर आप इसे आम का शीरा भी कह लो। तो सबसे पहले हमें ले लेना है पका हुआ मज़ेदार सा आम। मैंने यहाँ पे केसर आम लिया है और ये काफ़ी पका हुआ है। तो उसे इस तरह से काट कर फिर इसके पल्प निकाल लेंगे। मिक्सर ग्राइंडर में भी आप इसको पल्प में ग्राइंड कर सकते हो। तो उसे साइड पर रख देंगे। अब एक कढ़ाई में लेना है एक कटोरी जितना सूजी। मैंने यहाँ पे एक कटोरी सूजी लिया है क्योंकि मैं ये दो जनों के लिए बना रही हूँ। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे इस तरह से हमें भून लेना है ताकि सूजी का कच्चापन निकल जाए और अच्छे से वो रोस्ट हो जाए। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा और स्मेल आने लगेगा। मुझे दो तीन मिनट लगे सूजी को भुनने में। फिर इसे साइड पर निकाल देंगे। उसी कढ़ाई में हमें डाल देना है ghee. वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पे घी लिया है, देसी घी, कुकिंग घी हमारा। और उसमें हम डालेंगे हमारे मनपसंद ड्राई फ्रूट। मैंने यहाँ पे बादाम ली है और उसको छिलकर इसमें मिक्स कर रही हूँ। पाँच छः बादाम ली थी तो उसको इस तरह से छिलकर मैंने घी में रोस्ट कर ली। दो मिनट रोस्ट हो जाए, इसके बाद हम फिर से इसमें हमारी सूजी ऐड कर देंगे और उसे भी इस तरह से मिक्स कर लेंगे। हलवे में अब डालेंगे हम शक्कर। शक्कर मैंने यहाँ हाफ़ कटोरी डाली है। अगर आप ज़्यादा खाते हो तो आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन याद रहे हमने यहाँ पे पका हुआ आम लिया है जो भी काफ़ी मीठा है, तो हलवा वैसे भी स्वीट होने वाला है। दो मिनट सिर्फ शक्कर इसमें मिक्स हो जाए, फिर इसमें डालेंगे हम गर्मा गर्म पानी। एक कटोरी सूजी के सामने हमें लेना है तीन कटोरी गर्मा गर्म पानी। तो ये माप याद रखें, मैं फुल डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो वहाँ से आप एग्जैक्टली उसे फॉलो कर सकते हो। पानी डालने के बाद अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। अच्छे से इसे मिक्स करना है ताकि कोई भी लम्स ना पड़े। सारी प्रोसेस मैंने मीडियम टू लो फ्लेम में ही बनाई है, आपको फास्ट गैस में इसे नहीं बनाना है। भले ही लंबा समय थोड़ा लगे, लेकिन मीडियम टू लो फ्लेम में बनाने से हलवा हमारा बहुत ही डिलीशियस और टेक्सचर्स बहुत ही मज़ेदार सा बनता है। तो ये देखिए पैन ये वैसे ही छोड़ रहा है और ऊपर घी का सारा लेयर बन चुका है। तो ऑलमोस्ट ये हमारा हलवा रेडी है। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे हमारी mango की प्यूरी और उसे भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। इसी स्टेज पर हमें mango की प्यूरी डालनी है, पहले नहीं डालना है। बस तो दो मिनट इसे मिक्स कर लेंगे तो हमारा झटपट बनने वाला mango halwa रेडी हो जाएगा। इस सीज़न जब mango आ ही रही है तो एक बार ये हलवा ज़रूर से ट्राई करना, बहुत ही डिलीशियस, टेस्टी और मज़ेदार सा बनता है। आप अगर शक्कर नहीं खाते हो तो उसे स्किप भी कर सकते हो। तो बस गर्मा गर्म हमारा मज़ेदार सा मुंह में घुल जाने वाला एकदम डिलीशियस ये mango halwa आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर से बताना। और हाँ, recipe ज़रूर से ट्राई करना। आपके घर में अगर छोटे बच्चे हो जो ज़्यादा चबाना नहीं चाहते, उनको एक बार ज़रूर से खिलाना और recipe तो आप ज़रूर से ट्राई करना। Like, share and subscribe for more. Thanks for watching.